अली अबास की अगली फिल्म नजराएंगी कैटरीना कैप बनेंगी देश की पहली सुपरहीरो बलेवुड की मशूर और चर्चित अभिनेतरी कैटरीना कैफ को आप आने वाले दिनों में कई फिल्मों में देखने वाले है जिसकी तैयारी में वो काफी समय से जुटी हुई है जिसमें एक फिल्म में वो सुपरहीरो का किरदार निभाने वाली है जी हाँ आपको बता दें कि कैटरीना कैफ बलेवुड के मशूर डाइरेक्टर अली अबास ड्रफर की अगली फिल्म में नजर आने वाली है जिसमें उनका किरदार एक सुपरहीरो वाला होने जा रहा है अली अबास ड्रफर पिछले काफी समय से एक भारतिय सुपरहीरो पर आधारित एक फिल्म का निमारुन करना चाहते थे लेकिन इस पर काम नहीं हो रहा था हला कि अब वो अपनी पहली एसी ही फिल्म की तैयारी शुरू करने जा रहे है इस वक्त की आई ताजा ख़बरों में ऐसा कहाँ दार हा है कि अली अबास ड्रफर ने कैटरीना कैप को कास्ट कर रहे है फिल्म में कैट्रीना एक सुप्रहीरो के किरदार में दिखाई देने वाली है लेकिन यहाँ पर सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि कैट्रीना कैप ही इस फिल्म में कोई भी मेल कलाकार नहीं होगा यानि फिल्म में कैटरीना कैप ही हीरो होंगी और हीरोईन भी होगी इसका मतलब ये तह है कि फिल्म का पूरा भार सिर्फ और सिर्फ कैटरीना कैप के कंधों पर ही टिका है अगर फिल्म फ्लॉप हुई तो इसका पूरा श्रे कैटरीना कैप को डाएगा और अगर हिट हुई तो भी फिल्म में कोई मेल कलाकार नहीं होगा इस बात का खुलासा खुदाली ने एक बार एक खास बाचीत में किया था उनका कहना था कि कैटरीना कैप जैसी बड़ी अभिनेतरी को किसी मेल स्टार की जरूरत नहीं है खिर कैटरीना इसके आलावा कई फिल्मों में दिखाई देने वाली है जिसमें उनकी सलमान खान के साथ टाईगर तीन है और अक्षे कुमार की फिल्म सूर्य वंशी में भी नज़र आएंगी जो रिलीज के लिए पूरी तरह से तयार है